बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे अहमदाबाद के फेमस कबाब समोसे। अगर फ्रीज़र में कुर्बानी का गोश्त पड़ा हो तो ये टेस्टी जायकेदार keeme ke samose बनाएं। ये Crispy samosa घर में सभी के फेवरेट होते हैं कि आप कितने भी समोसे बनाएं सारे ख़त्म ही हो जाएंगे। तो चलिए अहमदाबाद के फेमस समोसे किस तरह बनाए जाते हैं देख लेते हैं। समोसे बनाने के लिए यहाँ पर मेरे पास 500 ग्राम बोनलेस मटन है। तो ये कुर्बानी का बचा हुआ गोश्त है, इसे अच्छी तरह से मैंने धोकर डीप फ्रीज़र में रख दिया था। तो ये अच्छी तरह से कड़क और टाइट हो चुका है। तो इसे मिक्सर में डालकर पीस कर इसका कीमा बनाना है। तो अगर आप गोश्त की बोटियों को ऐसे ही पीसोगे मिक्सर में तो आसानी से नहीं पीसती है, लेकिन आप इस तरह से डीप फ्रीज़र में इसे जमा दोगे तो ये टाइट हो जाने की वजह से बोटियों को जब आप मिक्सर जार में डालोगे ना तो इसका कीमा आसानी से बन जाता है। ये देखिए बोटियाँ एकदम हार्ड है। इसी टाइम पर मैं इसे मिक्सर जार में डालकर पीस लेती हूँ तो बारीक कीमा अच्छी तरह से बन जाता है। आपके पास तैयार कीमा हो तो उससे भी आप बना सकते हो। तो ये कुर्बानी का गोश्त है तो घर में ही हम इसे कीमा बनाकर इसके समोसे बनाएंगे। ये देखिए मिक्सर को बंद चालू करते हुए मैंने पीस लिया है तो बारीक कीमा अच्छी तरह से बन चुका है। जब भी आप मटन का कीमा इस तरह से बनाना हो तो मटन को पहले अच्छी तरह से धोकर बर्फ़ के खाने में रख दे। ये देखिए मटन को मैंने पीसकर कीमा बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसका समोसे का मसाला तैयार करना है हमें, तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। कीमे को मैंने गैस पर रख दिया है। अब इसमें टेस्ट के मुताबिक नमक डाल देते हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और कीमे में से जो पानी निकलता है ना उसे हमें अच्छी तरह से सुखा लेना है। तो यहाँ पर छः से सात मिनट हो जाते हैं तेज़ आंच पर। कीमे में से जो भी पानी निकलता है उसे हमने अच्छी तरह से सुखा लिया है। ये देखिए अब गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और इसमें मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैं एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ी सी लाल मिर्च का यूज़ करूँगी क्योंकि जो अहमदाबाद के समोसे होते हैं उसमें हरी मिर्च का फ्लेवर ज़्यादा होता है। एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच भर के मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है। अब इसे मिक्स कर लेते हैं हम। एक मिनट के लिए मसाले को कीमे में हम भून लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम कर देती हूँ मैं। ये जो कीमे का मसाला है उसे अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है। यहाँ पर एक मिनट हो गए हैं मसाले को कीमे के साथ भूनते हुए। अब इसमें प्याज ऐड करेंगे हम। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है और इसका सारा पानी हमें हाथों की मदद से अच्छी तरह से निचोड़ लेना है। ये देखिए प्याज का सारा पानी मैंने अच्छी तरह से निकाल लिया है। तो ये प्याज डाल देते हैं।
और यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया है। आप मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, लेकिन जो अहमदाबाद के समोसे होते हैं उसमें हरी मिर्च का फ्लेवर ज़्यादा होता है। अब इन सभी चीज़ों को एक मिनट के लिए फिर से हम भून लेते हैं। कीमे का मसाला जितना अच्छा आप ड्राई करके लोगे ना, उतने अच्छे समोसे फ्राई करने के बाद भी ज़्यादा देर तक क्रिस्पी रहते हैं। तो यहाँ पर एक से दो मिनट हो गए हैं, मैं गैस बंद कर देती हूँ और ये समोसे का मसाला हमारा रेडी हो चुका है। इसे एक बर्तन में निकाल कर हम ठंडा कर लेते हैं। अभी इसमें मैं धनिया और पुदीना ठंडा होने के बाद डालूँगी, वरना अभी डालोगे तो पुदीना और धनिया जो है काला पड़ जाता है। कीमा ठंडा हो रहा है, वहाँ तक मैं आपको समोसे की जो पट्टी बनाते हैं उसका आटा भी बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मैदा लेकर उसमें थोड़ा नमक डालकर थोड़ा सॉफ्ट आटा गूंदकर तैयार कर लिया है। तो ये पहले से मैंने आटा गूंद कर रख दिया था। तो अब इसकी समोसा पट्टी बना लेते हैं। समोसे की पट्टी मेरे पास तैयार है, ये डी मार्ट मॉल वगैरह में आसानी से मिल जाती है। अगर आप चाहें तो इस तरह से तैयार समोसे की पट्टी लेकर भी समोसे को बना सकते हो। मेरे पास जब टाइम नहीं रहता है तो मैं ये पट्टी से ही समोसे बनाती हूँ, लेकिन आज मैं ये जो मैंने मैदे का आटा गूंदा है इससे समोसे की पट्टी बनाऊँगी। तो आप चाहे तो घर में भी आटा गूंद कर पट्टी बना सकते हो या फिर बाज़ार से भी लाकर समोसे बना सकते हो पट्टी के। दो आटे की छोटी-छोटी लोई ले ली हमने, एक जैसी लेनी है। सूखा आटा लगा लेंगे तो मैदा लगा लिया है मैंने और इसकी पूरी की तरह बनाकर तैयार कर लेना है। छोटी पूरी होती है ना उस तरह से, ये देखिए इस तरह से पूरी बनाकर तैयार कर लेंगे। दोनों पूरियाँ बराबर होनी चाहिए। दोनों पूरियों पर आप थोड़ा-थोड़ा तेल लगा लेंगे ताकि जब इसकी रोटी सेके हम तो ये आसानी से निकल जाए। सूखा आटा डाल देते हैं इस पर। तो एक पूरी पर सूखा आटा डाल दिया है। ये जो तेल वाला भाग है इसके ऊपर डाल देंगे, थोड़ा सा दबा देंगे इसे। फिर से सूखा आटा लगाकर पतली सी रोटी तैयार कर लेते हैं। तो जितनी पतली हो सके उतनी पतली रोटी बेल ले और कहीं से जाड़ी कहीं से पतली ऐसी नहीं होना चाहिए, सब तरफ से रोटी हमारी पतली होना चाहिए। तो देखिए पतली सी रोटी तैयार कर ली है मैंने। तवा गरम हो चुका है, ये रोटी को हम सेक लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, बस हल्का हल्का दोनों तरफ से हमें पलटा कर सेकना है। ये एक तरफ से सीख चुकी है, इसे पलट लेती हूँ मैं। थोड़ा सा एक बार और पलट लेती हूँ।
ये रोटी हमारी सीख चुकी है, बस इतना ही सेकना है। देखिए दोनों तरफ से बस हल्का हल्का सेका है मैंने इसे। इसे निकाल लेते हैं हम और देखिए आसानी से निकल जाती है। ये देखिए हमने तेल लगाया था उसकी वजह से ये आसानी से निकल जाती है। तो एक रोटी में से दो रोटी हमारी समोसे की पट्टी तैयार हो जाती है। इसे कोई कपड़े में ही ढक कर रखें वरना ये सूख जाती है और कड़क हो जाती है। इसी तरह से हम बाकी सारे समोसे की ये जो रोटी है यानी पट्टी की रोटी है वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर तीन रोटियाँ मैंने बेलकर तैयार कर ली है। ये देखिए तीन की छः रोटियाँ हो चुकी है हमारी। तो इसकी समोसे की पट्टी हम कट कर लेते हैं। तो इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये साइड की जो किनारी है उसे पहले कट कर लेते हैं। इसे भी फ्राई करके आप खा सकते हो, क्रिस्पी क्रिस्पी बहुत ही अच्छी लगती है। तो पहले इसे बीच में से काटेंगे हम और फिर इस तरह से एक और कट लगाएंगे और इधर भी एक और कट लगाएंगे, यानी चार कट लगा के हमने चार पट्टी बनाई है समोसे की। तो देखिए इस तरह से समोसे की पट्टियाँ तैयार होती है। ये थोड़ी छोटी साइज़ की बनाई है क्योंकि जो अहमदाबाद के समोसे होते हैं वो थोड़े छोटे साइज़ के होते हैं। इसको एक कपड़े में ढक कर रखेंगे हम ताकि ये सूखे नहीं। तो ये समोसे की पट्टियाँ हमारी अभी रेडी हो गई है। अभी काफ़ी सारा आटा बाकी है, देखिए हम इसे बाद में बनाएंगे। तो अभी आपको दिखाने के लिए थोड़े समोसे भर के दिखा देती हूँ मैं। तो जो हमने कीमे का मसाला तैयार किया था वो भी ठंडा हो चुका है, तो चलिए उसे भी देख लेते हैं हम। कीमे का मसाला ठंडा हो चुका है। अब इसमें धनिया और पुदीना बारीक कटा हुआ डालेंगे। पुदीने का फ्लेवर ये समोसे में बहुत ही अच्छा लगता है। जब कीमे का मसाला ठंडा हो उसके बाद ही डालें तो जो धनिया और पुदीना है वो ज़्यादा देर तक ग्रीन रहता है, वरना गरम-गरम कीमे में डाल देते हैं तो काला पड़ जाता है। ये मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो अब समोसे को भर लेते हैं हम। यहाँ पर समोसे में हमने प्याज थोड़ी मीडियम ही डाली है। आप समोसे की क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हो तो प्याज थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल सकते हो, जिससे समोसे की क्वांटिटी बढ़ जाती है। ये देखिए तीन से चार चम्मच मैदा लेकर मैंने पानी डालकर इसका घोल बना लिया है। जो हम समोसा चिपकाएंगे उसके लिए हमें ये मैदे का घोल तैयार करके रख लेना है। तो चलिए समोसे को भर लेते हैं हम। कपड़े में ढक कर ये पट्टी को रखना है हमें ताकि ये सूखे नहीं। ये जो सेखा हुआ भाग है ना, जिसे हमने सेखा था, उसे अंदर रखना है, उसमें हम मसाला भरेंगे। तो जिस तरह से मेहंदी का कोन होता है बस उसी तरह से हमें इसे फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से पकड़ते हुए इधर अंगूठा रखना है और इस तरह से मेहंदी का कोन बना लेना है। ये देखिए आसानी से मेहंदी का कोन बन जाता है। अब इसमें कीमे का मसाला भरेंगे हम। तो ये अहमदाबाद के जो समोसे होते हैं उसमें मसाला ज़्यादा भरा जाता है, फूले फूले से थोड़े ये समोसे होते हैं।
इसे इस तरह से हम दबा देंगे। अब यहाँ पर हमें इसे फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से उठाकर फिर इसे इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और ये जो पट्टी बची है इसे मैदे का घोल लगाकर इसे पैक कर देंगे। तो अच्छे से ये मैदे का घोल लगा लेना है और ऐसा उठाकर इसे फोल्ड कर देना है। ये देखिए समोसा हमारा इस तरह से रेडी हो जाता है। तो इस तरह से सारे समोसे बनाकर तैयार कर लेते हैं हम। ये देखिए अभी आपको दिखाने के लिए इतने समोसे बनाकर रख लिए मैंने, बाकी मसाला साइड पर रख दिया मैंने। तो ये समोसों को हम फ्राई कर लेते हैं। समोसे को फ्राई करने के लिए तेल अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और फिर गैस की फ्लेम मीडियम करके मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। एक एक समोसे को डालते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडियम फ्लेम पर इसे तलना है ताकि अंदर तक समोसे अच्छी तरह से पक जाए। अब इसे पलट लेते हैं और उलटते पलटते इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है। समोसे की पट्टी को क्रिस्पी करने के लिए मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें, तभी जाके समोसे की पट्टी क्रिस्पी और कुरकुरी बनकर तैयार होती है। यहाँ पर मैंने ये छोटे साइज़ के समोसे बनाए हैं क्योंकि अहमदाबाद में भी बिल्कुल इसी तरह से छोटे-छोटे समोसे और उसमें कीमे का मसाला ज़्यादा भरकर बनाया जाता है। ये समोसे के साथ ही जो अहमदाबाद के स्पेशल बेरा के कबाब होते हैं ना, तो उसका मसाला भी मैंने तैयार किया है। इसकी रेसिपी भी मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आपको अहमदाबाद के फेमस जो बेरा के कबाब बनाना हो तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो। तो ये कबाब समोसे अहमदाबाद में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। ये कबाब समोसे को वहाँ पर बन के साथ खाया जाता है। आप चाहे तो बन के साथ खाए या ऐसे ही खाए, ये कबाब समोसे बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं। ऐसे तो बकरा ईद के टाइम पर हम मटन की तरकारी बनाते हैं, नान खलिया बनाते हैं, हलीम बनाते हैं, बिरयानी बनाते हैं। आप इस तरह से कबाब समोसे भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये समोसे। ये देखिए keeme ke samose हमारे अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई हो गए। बस इतना ही इसे फ्राई करना है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसका एक्स्ट्रा ऑयल इस तरह से निकाल लेंगे हम। माशाल्लाह ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। आपके घर में अगर फैमिली मेम्बर ज़्यादा हो तो मैंने जिस तरह से समोसे की पट्टी बताई है उस तरह से घर में बनाकर ज़्यादा क्वांटिटी में समोसे को बना सकते हो। देखिए कितने क्रिस्पी बने, इसकी आवाज़ सुनिए।
इसी तरह से बाकी सारे समोसे को फ्राई कर लेती हूँ मैं। ये समोसे भी हमारे फ्राई हो गए। इसी तरह से आप भी समोसे बनाएं, फ्राई करें और अपनी फैमिली को खिलाएं, क्योंकि समोसे तो सभी के फेवरेट होते हैं। तो ये समोसे मैंने एक प्लेट यहाँ पर फ्राई कर लिए हैं। इसी के साथ मैं कबाब को भी फ्राई कर लेती हूँ। ये कबाब भी खाने में बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, इसे भी आप ज़रूर बनाइए। कबाब समोसे दोनों एक दूसरे का कॉम्बिनेशन एक साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये समोसे भी फ्राई हो गए हैं और हमारे keeme ke kabab भी तैयार हो चुके हैं। गर्मा गर्म इसे हम सर्व कर लेते हैं।